Hello friends, welcome to Shashi blogs. Friends, पिछले दो वीडियो में हम लोगों ने Delhi Police Driver जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए थे 2009 में, उसका क्वेश्चन सीरीज देखे थे। आज उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए ए, कुछ बचे हुए क्वेश्चन देखेंगे। पिछले वीडियो में हम लोगों ने 60 यानी कि 60 क्वेश्चन देख चुके थे। तो वो कौन सा क्वेश्चन था? तो वो वाहन रख रखाव, यातायात नियम और पॉल्यूशन से संबंधित क्वेश्चन था। तो आज हम बिना देरी के स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, सिक्सटी वन, सिक्सटी वन दिया गया संकेत क्या दर्शाता है? तो ये संकेत दे दिया और ये संकेत क्या दर्शाता है? तो देखिए ये कलर यहाँ ब्लैक दिख रहा होगा, लेकिन वहाँ एग्जाम हॉल में रेड भी हो सकता है, क्योंकि हर एक जितने भी संकेत रहते हैं वो रेड आ नहीं तो blue type, blue green type के रहेंगे। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन ए क्या बोल रहा है। ऑप्शन ए बोल रहा है प्रतीक्षा करना निषेध है, केवल एक तरफ के लिए प्रवेश। सी क्या बोल रहा है, ओवरटेकिंग निषेध, प्रवेश निषेध है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट देखिए जब ये सीधा रास्ता जा रहा है इसका क्रॉस दे दिया, यानी कि प्रवेश एक वर्जित है, यानी कि आप इसके आगे नहीं जा सकते। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी फॉर दिल्ली, यानी कि प्रवेश निषेध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 62, वाहन की धुलाई के बाद जब ब्रेक लगाने की क्षमता कम हो गई, कम हो गई हो तो आप क्या करेंगे? तो इसका सबसे पहले हम लोग ऑप्शन देखते हैं। और एक बात और, जब ये हम क्वेश्चन आप लोगों को बता देते हैं तो मन में आप लोग आंसर जरूर सोचिएगा, ताकि सोचने का जो क्षमता है वो बढ़ेगा और एग्जाम हॉल में भी आप बैठिएगा तो आसानी से सोच के आंसर दे सकते हैं। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं। उस वाहन का प्रयोग बंद कर देंगे। उसके बाद बी क्या बोल रहा है, वर्कशॉप में जा जाकर ब्रेक ठीक कराएंगे। सी क्या बोल रहा है, धीमी गति पर वाहन चलाते हुए बार बार ब्रेक लगाने से ब्रेक लगने की क्षमता लौट आएगी। और डी क्या बोला, इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग सोच लिए होंगे, ये कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। देखिए सी क्यों होगा, क्योंकि जब गाड़ी धुलाई कीजिएगा तो मान लीजिए ब्रेक का क्षमता कम हो जाएगा तो आप उसको वाहन को लेके सीधा गैरेज नहीं ना चले जाइएगा या उस वाहन को प्रयोग बंद नहीं ना कर दीजिएगा। सबसे पहले आप खुद से कोशिश करिएगा कि हम अपने से ठीक कर ले। तो क्या ठीक कीजिएगा, धीमी गति पर वाहन चलाते हुए बार बार ब्रेक लगाने से ब्रेक लगने की क्षमता लौट आती है। वो जब हम ब्रेक चैप्टर पढ़ाएंगे ना तो उसमें आपको हम पूरा बताएंगे कि जे बार बार ब्रेक लगाने से मतलब कौन सा ब्रेक है, वैक्यूम ब्रेक रहता है तो वो बार बार लगाने से क्यों ब्रेक की क्षमता लौट आती है। ये सब हम ब्रेक वाला स्पेशल वीडियो अगर, और एक बात और बता दें, ब्रेक पर स्पेशल वीडियो बनाए भी है, उसका जो लिंक है वो प्लेलिस्ट में Delhi Police Driver वाला में नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, नहीं तो स्पेशल वीडियो आएगा ही। चलिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी फॉर चेन्नई, यानी कि धीमी गति पर वाहन चलाते हुए बार बार ब्रेक लगाने से ब्रेक लगने की क्षमता लौट आएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए ये है एकदम टॉप क्वेश्चन। क्या बोल रहा है, पेट्रोल इंजन स्पार्क प्लग। आप सभी लोग जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो ये इंजन वाला स्पेशल वीडियो वो जाके देख सकते हैं, जो पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन में क्या-क्या अंतर रहता है। तो देखिए पेट्रोल इंजन में स्पार्क प्लग रह-, रहता है, लेकिन डीजल इंजन में स्पार्क प्लग नहीं रहता है। आप ये, आप लोगों के मन में ये भी आता होगा, सर ये बताइए जो पेट्रोल ज़्यादा जलने वाला रहता है फिर भी इसमें जलाने के लिए स्पार्क प्लग दिया जाता है, लेकिन डीजल कम जल, ज्वलनशील रहता है फिर भी उसमें स्पार्क प्लग नहीं रहता है, तो वो क्यों? तो वो कंप्रेसर के कारण। देखिए डीजल इंजन का जो सिलेंडर रहेगा ना वो बड़ा बड़ा रहेगा, वो जो पिस्टन और सिलेंडर के अंदर जो पिस्टन लगा रहता है वो इतना उसको कंप्रेस कर देता है फ्यूल को, डीजल को, कि वो अपने आप जल उठता है। लेकिन पेट्रोल इंजन का इंजन एकदम छोटा-छोटा रहेगा, समझे, तो इसलिए उसको जलाने के ये क्यों रहता है, क्या रहता है, ये सब हम आप लोगों को बताएंगे। नॉकिंग प्रॉब्लम आ जाता है, मोटा-मोटी समझ लीजिए, तो ये सब हम आप लोगों को बताएंगे, लेकिन अभी केवल मोटा-मोटी हम लोग क्वेश्चन देख रहे हैं। तो स्पार्क प्लग रहता है, तो स्पार्क प्लग इसमें सिलेंडर का जो कंप्रेस होने का जो डिस्टेंस रहता है वो कम रहता है, वो कारण यहाँ पे स्पार्क प्लग एडिशनल में दिया जाता है। लेकिन डीजल इंजन में इतना डिस्टेंस रहता है कि मान लीजिए यहाँ से पिस्टन शुरू हो जाएगा चलना, ऊपर तक जाते जाते खुद जल जाता है। तो इस, इसलिए इसका आंसर, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी फॉर दिल्ली, यानी क्रैंक शाफ्ट के कारण। क्रैंक शाफ्ट क्या करेगा, उसको कंप्रेस करेगा। नीचे मान लीजिए ये देखिए ये सिलेंडर रहता, एक मिनट देख लीजिए, देखिए ये डीजल इंजन है, इसमें पिस्टन लगा है और यहाँ पे क्रैंक शाफ्ट रहता है, ये ऊपर पिस्टन को ले जाएगा, कंप्रेस करेगा, तो उसके कारण डीजल क्या है, बर्न हो जाए, यानी कि जलना स्टार्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, इसका आंसर, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी फॉर दिल्ली, यानी कि क्रैंक शाफ्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटी सेवन, अनिवार्य ट्रैफिक संकेत किस आकृति में दर्शा दर्शाए जाते हैं? तो ये आप लोग इसमें ये फंसाऊ क्वेश्चन है, बोलिएगा सर कैसे फंसाऊ क्वेश्चन है। तो देखिए सबसे पहले ऑप्शन देखिए, ए ये बोलिएगा ए आयत, बी त्रिभुज और सी वृत्त और डी ए, किसी भी आकृति में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप लोग जरूर मन में सोचे होंगे कि इसका आंसर सी होगा, लेकिन सी इस, इसका आंसर नहीं होगा, सी गलत हो जाएगा। अधिकतर जो अनिवार्य ट्रैफिक संकेत है इसमें अधिकतर गोलाकार में रहते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे आकृति है जो गोलाकार में नहीं रहते हैं। एग्जाम्पल के लिए इस, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा किसी भी आकृति में। तो इसके लिए हम एग्जाम्पल एक दिखाते हैं, देखिए जो हाँ देखिए देखिए ये सब हम वीडियो बना चुके हैं थ्योरी क्लास, जो यातायात संकेत वाला है वो हम बना चुके हैं, तो नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देख लीजिएगा, तब ये क्वेश्चन लगाने में आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा। चलिए देखिए अनिवार्य संकेत, ये तो गोलाकार में नहीं है स्टॉप, और बोल, बोलता भी क्या है, देखिए अनिवार्य संकेत, इस वर्ग, इस वर्ग के संकेत अनिवार्य हो, होते हैं, यानी हर समय पालन किया जाना अनिवार्य है। और उसके बाद देखिए है ना, ये अनिवार्य है, तो एक मिनट ये देखिए किया जाना अनिवार्य संकेत, अनिवार्य कहने का मतलब क्या है, अनिवार्य है। उसके बाद स्टॉप संकेत, वह गिव वे संकेत को छोड़ के अन्य सभी संकेत आकार गोल होते हैं। तो स्टॉप संकेत यानी दो संकेत तो हो गया ना, मान लीजिए कि ये स्टॉप संकेत और ये गिव वे संकेत, ये गोल आकार में नहीं है, तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वृत्त नहीं होके इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, एक मिनट ये रहा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या, किसी, किसी भी आकृति में, डी, डी फॉर दिल्ली, यानी कि किसी भी आकृति में हो जाएगा, लेकिन अधिकतर किसमें रहते हैं, वृत्त में, यानी गोलाकार में रहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौक चौक कब इस्तेमाल किया जाता है। देखिए ये जो फिगर है वो गलत दिया गया है, नीचे वाले के लिए है। तो देखिए चौक कब इस्तेमाल किया जाता है, तो ऑप्शन इसमें क्या बोल रहा है, हमेशा देखते होंगे कि ये गाड़ी चौक में, मतलब कोई भी इंजन, तो इंजन को क्या चौक में लगा के मतलब स्टार्ट किया जाता है या कुछ भी, तो चौक कब स्टार्ट किया जाता है, इसका ऑप्शन क्या बोला है, जब इंजन गर्म हो, जब इंजन धुआँ धुआँ दे रहा हो, और उसके बाद सी क्या बोला है, जब इंजन ठंडा हो, उपरोक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी फॉर चेन्नई, यानी कि इंजन ठंडा हो। जब ठंड के दिन में देखते हैं ना, अधिकतर लोग बोलते हैं जे चौक में डालो जे गाड़ी स्टार्ट जल्दी हो जाएगा, तो यही कारण चौक कब इस्तेमाल किया जाता है, जब इंजन पूरी तरह से ठंडा हो, स्टार्ट ना हो रहा हो, तब क्या किया जाता है, क्यों किया जाता है, ये हम स्पेशल वीडियो बताए ना, जब थ्योरी क्लास पढ़ाएंगे ना तो उसमें हम सारे चीज़ आपको बताएंगे जे चौक का मतलब कैसे ठंडा इंजन को मतलब क्या किया कर देता है, स्टार्ट कर देता है, तो वो सब हम बताएंगे आप लोगों को। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी फॉर चेन्नई, यानी कि जब इंजन ठंडा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी नाइन। सिक्सटी नाइन क्या बोल रहा है, दिया गया संकेत दर्शाता है। तो देखिए दिया गया संकेत, देखिए ये क्वेश्चन गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये क्वेश्चन कहीं अलग से इधर आ गया है, तो देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सेवेंटी देखते हैं, ठंडी जलवायु में मिट्टी तेल किसमें मिलाया जाता है? तो इसका हर एक लोग जानते हैं कि मिट्टी तेल कहाँ मिलाया जाएगा, पेट्रोल इंजन में तो समझ, डीजल इंजन में क्या होगा, ठंडी जलवायु में मिट्टी तेल मिलाया जाता है। किसमें? डीजल में मिलाया जाता है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए फॉर आगरा, यानी कि डीजल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब भी इंजन, इंजन ऑयल बदलते हैं तो ए, डॉट डॉट को ए, भी बदलना पड़ता है, यानी इंजन ऑयल बदलते टाइम और क्या बदलना पड़ता है, तो ये तो सब जानते हैं क्या बदलना पड़, इंजन ऑयल चेंज करते समय क्या ऑयल, ऑयल फिल्टर, मतलब फिल्टर में क्या गंदगी पहले से रहता है, इसलिए वहाँ पे ऑयल फिल्टर भी चेंज करना पड़ता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सूचनात्मक संकेत प्रायः किस आकृति में दर्शाए जाते हैं? चलिए यही क्वेश्चन देखिए, ये सब क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं, मतलब पूछे गए हैं, पूछे जाएँगे और आने वाले टाइम में पूछे भी जाएँगे। मतलब आ, ये क्वेश्चन आया है, आएगा और आएँगे। चलिए देखते हैं इसका ऑप्शन क्या है। तो ऑप्शन है ए में त्रिभुज, आयत, सी में वृत्त और डी में विशेष आकृति में, किसी विशेष आकृति में नहीं। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आयत, क्योंकि सूचनात्मक संकेत आयताकार मतलब आकार में होते हैं। कैसे, तो एग्जाम्पल दिखा देता हूँ आप लोगों को। देखिए ये रहा, देखिए सूचनात्मक, सूचनात्मक संकेत चालक को दिशा, गंतव्य तथा सड़क के किनारे उपलब्ध सुविधा, सुविधा आदि के बारे में जानकारी प्रदान करती है। और ये देखिए ये स, ये संकेत आकार में चौ, चौकोर आयताकार होते हैं। मतलब ये सब देख रहे हैं ना, ये चकोर यानी कि चार कोना वाले आयत के आकार में ये सब, और ये क्या प्रदान करते हैं, जैसे आगे हॉस्पिटल है, आगे पेट्रोल पंप है, आगे टेलीफोन सार्वजनिक दूरभाष है, बस स्टॉप है, ये सब जो हम लोगों को सुविधा के बारे में मतलब निर्देश देता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सूचनात्मक, यानी कि हम हमें सूचना देने का काम कर रहे हैं ये संकेत। तो यही है, सेम चीज़ है। उसी तरह आपको पूछ लेगा जो चेतावनी, चेतावनी परक संकेत क्या है, तो मतलब ये ए, कौन से आकार में होते हैं, तो ये तिकोने यानी कि ट्रायंगल आकार में, देख रहे हैं ना, इस आकार में है। तो देखिए चेतावनी परक संकेत कहने का मतलब आपको चेतावनी दे रहा है, सूचनात्मक का मतलब सूचना दे रहा है, और उसके बाद अनिवार्य अथवा आदेशक मतलब कि सख्त आदेश दे रहा है, आगे रास्ता बंद है तो बंद है, आपको जाना नहीं है। लेकिन जो चेतावनी है वो चेतावनी दे रहा है आगे रास्ता थोड़ा खराब है, ठीक से जाए, ऐसे होगा। और सूचनात्मक मतलब जो आपको सूचना दे रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो क्वेश्चन हम लोग कहाँ थे, क्वेश्चन यहाँ पे सूचनात्मक संकेत प्रायः किस आकृति में होते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी फॉर बॉम्बे यानी कि आयत। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पच सेवेंटी फाइव रहेगा, उसमें क्या होगा, दिया गया संकेत क्या दर्शाता है। तो दिया गया संकेत ये देखिए क्या दर्शाता है, ये जब ये रेड कलर में रहेगा, वहाँ ये ब्लैक दिख रहा है लेकिन रेड में रहेगा। जब ऑनलाइन एग्जाम आप देते रहिएगा ना तो वहाँ पे जो सिस्टम पे आपको रेड कलर में दिखेगा। तो ऑप्शन क्या बोला है, वाहन खड़ा करना मना है, दूसरा क्या बोला है, प्रतिबंधित प्रतिबंध समाप्त। तीसरा सी क्या बोला है, भारी वाहन के लिए। और सी क्या, डी क्या बोला है, प्रवेश निषेध है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा बी फॉर बॉम्बे, यानी कि प्रतिबंध समाप्त। जब ऐसा दिख जाएगा ना तो आप लोग समझ जाइएगा कि जो प्रतिबंध है वो समाप्त, यानी कोई प्रतिबंध लगा हुआ था सड़क पे वो यहाँ से अब समाप्त हो गया। ओके, तो 75 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी फॉर बॉम्बे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 77, दूसरे वाहन को बाएँ तरफ के बाएँ तरफ से ओवरटेक कब कर सकते हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ये, केवल तभी आप आगे जा कर सकते हैं ओवरटेक जब केवल तभी आप आगे जा रहा वाहन दाएँ मुड़ने लगे और जब बाएँ बाएँ ओर आपको कोई रुकावट न दिखे तब जाके दूसरे वाहन को आप दाएँ तरफ से क्या ओवरटेक कर सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी फॉर बॉम्बे। ओके, तो देखिए ये सब गोल चक्कर नियम क्या है, मतलब जि-, जितना नियम वाला है ना उस पर हम स्पेशल वीडियो लाएँगे, तो उसके लिए टेंशन नहीं, अभी बस मोटा मोटी समझ लीजिए। तो उसके बाद देखिए 78 क्या बोला है, ये वो वाला क्वेश्चन जो गलत वहाँ पे था यहाँ पे वो सही है। दिया गया संकेत क्या दर्शाता है? तो दिया गया संकेत क्या दर्शाता है, यह संकेत है आगे सड़क टूटी हुई है, एक तरफा रास्ता है। ए बोले क्या बोला है, सड़क टूटी हुई है। बी क्या बोला है, एक तरफा रास्ता, आगे संकरा, मतलब कि आगे जो रास्ता है वो संकरा हो गया है। उसके बाद आ, आगे डी क्या बोला है, आगे अंदर पास है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, यानी कि आगे संकरा रास्ता है। कैसे आप लोग जानिएगा कि आगे मान लीजिए यहाँ से चौड़ाई ज़्यादा है लेकिन आगे जाके इसका जो चौड़ाई है वो कम जाता है, यानी कि आगे कम चौड़ाई वाली सड़क स्टार्ट होने वाला है। तो इसलिए ये संकेत ये, ये मतलब सूचना दे रहा है। चलिए नेक्स्ट दे, देखते हैं क्या है। ये फार्बोरेटर नहीं होता, ये कार्बोरेटर होता है। ये यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, तो ये लोग आप लोग देख लीजिएगा, ये फ के जगह क दे दीजिएगा। तो ये हमेशा जब जैसे ही कार्बोरेटर बोले तो कार्बोरेटर से आप लोग समझ गए होंगे। क्या बोला है क्वेश्चन, कार्बोरेटर किस इंजन में लगा होता है? तो ये तो क्या पेट्रोल इंजन में लगा रहता है ना, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवन, सेवेंटी नाइन का वो हो जाएगा ए। पेट्रोल इंजन में क्यों कार्बोरेटर लगा रहता है? क्योंकि वहाँ पे कार्बोरेटर का काम रहता है एयर और फ्यूल का मिक्स करके सिलेंडर के अंदर भेजना। ओके, तो ये सब जब कार्बोरेटर पढ़ाएँगे ना, और बी एस सिक्स में अभी कार्बोरेटर नहीं दे रहे, अभी क्या उसमें आ रहा है, इंजेक्टर लग, लगा रहता है। जैसे हाथ में पानी वाला सुई लगा रहता है ना, उसी तरह पाइप में इंजेक्टर वाले उसमें मतलब पाइप लगे रहते हैं। कैसे है क्या है वो सब हम वीडियो के माध्यम से आप लोगों को दिखाएंगे। जब कार्बोरेटर और फ्यूल इंजेक्टर में क्या अंतर है बताएंगे ना, तो उसमें हम आप लोगों को बताएंगे। इसमें मोटा मोटी समझ लीजिए कि ये कार्बोरेटर पेट्रोल इंजन में यूज होता है और वो बी एस फोर तक ही था, सिक्स में नहीं है। और उसका क्या काम है, तो उसका काम है एयर और फ्यूल का प्रॉपर मात्रा में मिक्स, मिक्सर करके सिलेंडर के अंदर भेजना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एट्टी वन। वाहन के अंदर वैक्यूम बूस्टर कि, किस में सहायता होता है? तो ये तो हमेशा वैक्यूम बूस्टर का क्या कहाँ काम है, तो वो ब्रेक में। ओके, तो कहाँ पे सहायता करता है, वैक्यूम के जरिए क्या ब्रेक लगता है। तो ये सब हम ब्रेक चैप्टर पढ़ाएंगे ना, तो उसमें एकदम मतलब खून में घुसा देंगे। तो इस, इस सब के लिए आप लोगों को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, एट्टी टू। दिया गया संकेत क्या दर्शाता है? तो इसमें क्या है, केवल पच, ए ऑप्शन क्या बोला है, केवल पचास वाहनों के लिए पार्किंग की जगह। उसके बाद बी क्या है, पचास मीटर आगे सड़क, पचास मीटर पे आगे सड़क बंद है। उसके बाद गति सीमा पचास किलोमीटर प्रति घंटा, सी बोल रहा है। और डी क्या बोल रहा है, केवल पचास मिनट के लिए पार्किंग। तो ये तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी फॉर चेन्नई, यानी कि गति सीमा पचास किलोमीटर। जब ऐसे पचास लिखा रहे ना, यानी कि आप इस रोड पे पचास किलोमीटर पर आवर के चाल से आपको चलना है। ओके, तो यही ये गति सीमा बता रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, कार स्टार्ट करते समय एक्सीलेटर का क्या स्थिति होना चाहिए। इसका ऑप्शन देखिए, एकदम आप लोगों को जो दिनचर्या रोज का है उस पर यह आधारित क्वेश्चन है। ए में क्या बोला है, आपको लगातार पंप करना चाहिए। उसके बाद यह पूर्णतः नीचे दबा होना चाहिए। उसके बाद सामान्य सामान्यतः इसको बिल्कुल नहीं दबाना है, सी बोल रहा है। और डी क्या बोला है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ध्यान दीजिए। ए क्या बोला, आपको लगातार पंप करना है, यानी कि कार स्टार्ट करते समय आप पंप करने जाइएगा, ये तो एकदम गलत है। उसके बाद यह पूर्णतः नीचे दबा होना चाहिए, क्या ये सही है क्या? नहीं, यानी कि एक्सीलेटर आप पूरा नीचे दबा के स्टार्ट कीजिएगा, नहीं, ये गलत है, तो ये भी गलत हो गया। उसके बाद देखिए सामान्यतः इसको बिल्कुल नहीं दबाना चाहिए, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा। कार स्टार्ट करते समय एक्सीलेटर का स्थिति क्या होनी चाहिए, तो सामान्यतः इसको बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर एकाएक अगर दबा देते हैं ना तो वो स्टार्ट नहीं होगा। अगर स्टार्ट करते हैं तो केवल आपको हल्का वो मतलब उसको टच करना पड़ता है, ये नहीं कि जो उसको पूरा दबा देना है। ओके, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी फॉर चेन्नई, यानी सामान्यतः इसको बिल्कुल नहीं दबाना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन हो गया, मतलब 2009 में जितना भी जो ये पार्ट डी का जो क्वेश्चन पूछा गया था 50 नंबर का और 50 क्वेश्चन थे, वो हम जो ये पार्ट थ्री है, part one part two part three, मतलब ये तीसरा लेक्चर है, तो तीन लेक्चर में हम लोगों ने 50 जो क्वेश्चन है वो सीरीज पूरा समाप्त हो गया है। तो और नेक्स्ट हम लोग सोच रहे हैं पहले एक जैसे सुबह में थ्योरी क्लास लाएंगे और शाम में क्वेश्चन प्रैक्टिस कराएंगे। तो उसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, हमारे यूट्यूब चैनल पे बने रहना है और उस सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो हम डालें आप तक नोटिफिकेशन बार बार पहुंचते रहे। और यहीं से आपको पचास में मैक्सिमम से मैक्सिमम पाँच, अगर इधर मतलब ये नहीं पचास में पचास ला सकते हैं, लेकिन मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन पैंतालीस हम लोगों का टारगेट रहेगा कि आपको पचास में पैंतालीस आसानी से नंबर मिल जाए। ओके, तो वो कैसे होगा, वो आप, आपको हमारे साथ मिलके मेहनत करना पड़ेगा, तब जाके पचास में पैंतालीस। और इधर भी पचास है तो इसके लिए भी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसका भी वीडियो अपलोड इसी यूट्यूब चैनल पे किया जाएगा। पहले देखिए जो पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी है, ये बहुत सारे लोग हैं जो ऐसे जानते हैं, लेकिन पार्ट डी है वो अच्छे अच्छे टीचर नहीं पढ़ा पाते हैं। तो इसलिए हम हमने सोचा कि ये पहले पार्ट डी से ही स्टार्ट करें ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो ये पचास नंबर में। वही बात है। और इसमें क्या है समझ ही रहे, रोड सेंस, वाहन रख रखाव, यातायात नियम और पर्यावरण पॉल्यूशन, ये सब है, तो ये सब आसानी से हम करवा देंगे, इसके लिए आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, तो यही सब है। और यातायात जो यातायात का नियम है वो चार वीडियो में हम लोगों ने पूरा थ्योरी पढ़ा चुके हैं, तो वो वीडियो आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में दिल्ली पुलिस ड्राइवर का प्ले लिस्ट है, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद देखिए आप लोगों के लिए एक आवश्यक सूचना है, अगर आप लोग दिल्ली पुलिस ड्राइवर का हमारे नोट्स और जो क्वेश्चन सीरीज है उससे सही से तैयारी करना चाहते हैं तो जो ये नंबर दिया गया है ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पे आप लोगों के क्या मैसेज कीजिए, हम आप लोगों को ये जो नोट्स और जो पढ़ाते हैं और बहुत सारे थ्योरी बुक है तो आप लोगों को हम सेंड कर देंगे। तो कौन सा नंबर पे मैसेज करना है, यही seven five six four eight six four four five nine, और ये नंबर शशि कुमार के नाम से सेव कर लीजिएगा, ये मेरा ही नंबर है और आप आपको कि मतलब हमसे ही डायरेक्ट आप कांटेक्ट इस नंबर के माध्यम से होगा। और कहाँ होगा तो व्हाट्सअप के थ्रू होगा, आप लोग मैसेज कीजिएगा और हम आप लोगों से कांटेक्ट करेंगे। ओके, और उसी व्हाट्सअप या टेलीग्राम पे हम आपको पीडीएफ सेंड कर देंगे। और टेलीग्राम का नीचे जो ग्रुप चल रहा है उसका लिंक भी है, आप लोग वहां जाके टेलीग्राम ग्रुप है वो ज्वाइन कर लीजिए ताकि जो भी नोटिफिकेशन आए हम उसमें शेयर करते जाते हैं। और उसमें दिल्ली पुलिस ड्राइवर का है 500 प्लस मेंबर है उसमें, तो ये सब देख लीजिएगा। दिल्ली पुलिस ड्राइवर नीचे ऐसे लिंक है और शशि ब्लॉग ब्लॉग्स के नाम से है, तो वहाँ पे आप लोगों को जाके क्या करना है, ज्वाइन कर लेना है। और चैनल को खुशी खुशी एकदम दुखा दुखात्मा बन के सब्सक्राइब नहीं करना है, खुशी खुशी करना है और लाइक भी करना है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।